आ प्रकार्नों प्रश्णाने विचार एक एवी मानसिक्ता थी आवे चे जिस संगटित धर्मों थी उत्पन्न थाई चे आपने शेवनी विरुद्धुमा कोईनी वाद नथी करी रहा कारण के जेमनी तमे वाद करो छो शेव माई बद्धा पासा हायाद चे फक्त एकाद पासानी तेव एशोध करी औने तेना विशे वाद करी औने तेव लोग प्रियेपन थाया हुँ तेमनू ओच्चू महत्व नथी आकी रहो तेव अद्भूत लोको हता आने मानवता माटे घणू कार्य करी यू मुझे यारे कहू छू के ग्रहन शक्तीना आधारे एमना जेव आजसुधी कोई नथी बन्यू अने हुँ फक्त ग्रहन शक्तीने महत्व आपू छू अने तमारे पने एज कर्वू जोईए बाकी बधू बनावी शकायम होई चे बाकी बधू एक तामजाम चे तो तमे जेन विशे वाद करी राया हता शिव थी मोटा जेन गुरू कौण होई शक्तीने के कोई सामे आवे अने ना पोता ना छोक्राने पन खबर न पड़े के कौण चे तमे गुटी विशे साम्बलू चे जेन गुरू गुटी कायम आव करता वाद करता करता लोकोंने एम थतु क्या कैम मने अंगली बता विराया चे वाद फक्त एटली चे केव केवा मागता आता के बधू एक चे आयम ने शिक्षा हाती बाकी कई महत्व पूरुण नती आयम ने शिक्षा हाती तो त्यां एक नानो छोक्र हतो करण के बहुद मठो मा नाना बाड़को पन सन्यासी बनी जता होचे चार पांच वर्षना बाड़को तो आ नानो बाड़क मठमा मोट्टो थे रहे हो अतो एक गुटी ने जोईने एविज हरकतो करवा मंड़े हो तो ए बाड़क आंगली बतावीने फर्तो रहेतो कोई कईपण के एने तो गुटी आ बदु जोईू अने तेमने ए बाड़क 16 वर्षनो थाए तो आ शूदी रहा जोई एमने एक दीवस बाड़क ने बोलाव्यो अने तेमने आमकरियू ए बाड़क ए पण आधे अनुसारे उचकरियू कारण के या इम ए उचकरतो रहेतो एने पण आमकरियू तेमनेक चप्पू काड़ियू औने बालकनी अंगली कापी नाकी अने तेवो कहे छे के तेने आत्म ग्णान प्राप्त थेएू अने अचानक वाद समझ में आवी क्या एक विशे नथी पणा शुन्य विशे छे शीव आना थी पणा अगळता गणा समय पहला तेवो क्यांक थी पाचा फर्या तेवो काड़ियम त्रिशूल रागता त्रिशूल ने त्रोण माथा होई छे तेवो काड़ियम त्रिशूल रागता लोकोंने बतावा माटे के त्रोण पासा होई छे तमे पोते तमारा होवानी रीत तमने जे खबर चे औने तमने जे नथी खबर औने तमने जे नथी खबर ए सवथी वद्दारे महत वनुचे नहीं के तमने जे खबर होए तो एक दिवस घणा लांबा समय पची एक यांकती पाचा आवे आता एमने पोताना पूत्रने क्यारे जोय नतो हवे एनी उमर 10-11 वर्ष्णी छे जे रे शिव पाच्छा आव्या तो आ बाड़क नाथ में एक नानू त्रिशूल अतु तेना वड़े एने तेमने रोक्या शिवे तेनी सामे जोयू अने माथू कापी नाक्यू एनू त्रिशूल नही पच्छी जे कई नाटक थयू अने अमने तेनी उपर एक बिजू माथू लगावी दिदू एक गणनू माथू एनी उपर अने एक खूबज बुद्धिशाली बाड़क बनी गयू आजे पन भारत मा जो कई शिक्षानी शरूआत करे छे तो तेवो सोथी पेला बाड़क नी पूजा करे छे गण आजे गज बनी गया छे गणनू माथू आजे गणेशनी जग्याई गजेश बनी गया छे लोकोई तेने थोडू बदली ने एक हाथीनू माथू बनावी दिदू छे पण तेवो बुद्धी अने प्रतिभानू एक रूप बनी गया छे एवो कहवाय छे कि एवो कई छेज ने जेमने ना खबरोए तो जेननी शरूआत अहिया थी थेई तो कई पण तमे कई पण वाद करो आ दुन्यानी एमना जिवन मा कई बाकी न थी तेवो घणा जटील छे अने पूरुण पण छे अने एमने कोई शिक्षा न थी आपी एमने फक्त रीतो बतावी छे अने सौथी महत्व पूरुण वाद छे बीजा पासे शिक्षा हाती किटली आंगलियो कापी शका है शूँ तमे आवी कोई रीत अपनावी शको छो शूँ तमे गुईटी न अंगलिका आपफाना उपाईने बदा पर लागू करी शको छो एक बालक ने अंगलिका आपी नाखी ने अत्मग्नान मली गयो जो तमे वधारे अंगलियो कापशो तो तमारी पासे फक्त अपंग मनुष्य हाशे एती वधारे कई नहीं तो शिवे कोई शिक्षा न थी आपी फक्त रीतो बतावी अने आ रीतो 100 का वैग्नानिक छे शिवे 108 रीतो बतावी अने तेमा 6 उमेरीने कळूं के 112 रीतो छे 112 रीतो एटला माटे कारणके आपना शरीर माँ 104 चकरो छे एमाथी 2 आपना शरीर नी बहार छे तेमने कजू 1 शेत्र एलोको माटे चे जे शरीर थी विशेषच छे मनुष्य माटे फक्त 112 रीतो छे अने अमने बताव्या स्पष्ट उपायो कि केविरीतना उप्योग करी शकाए 112 पासाओनों कि आ जीवन केविरीतना बन्यू छे अने दरिक मार्गनों उप्योग करीने केविरीतना आत्मग्नान मेलवी शकाए एक सुंदर वार्ता छे जेयरे शिव विस्तरण करी रहा आता आज जीवननी बनावट वीशे सब तरुश्य साथे त्यारे त्या एक साक्षी हता अने ए साक्षी आननद तीर्थ जिवाना हता एक पार्वती हता एक पहले थी जात्मग्नानी छे तेमने खूब आत्मियताना वातावरणमा पार्वतीने आत्मग्नान सुधी पहुचाड़े आता पण ज्यारे सप्तरुशियो बेठा त्यारे अन्वेशनना एक जुदाज पासामा शेव उत्री गया पार्वती माटे आखूब रोचा कतू के जे अनुभव एमने सहलाई थी मड़ी गयो एक खरेखर केटली जटील प्रक्रिया छे तो जुदा जुदा पासाओना विस्तरण विश्य समझावता कहूँ के मनुष्य 112 रीते आत्मग्नान मेडवी शके छे पार्वती एक महिला एक आत्मग्नानी अन सौथी वदार एक पत्नी होवना नाते कहूँ के कैम 112 अज कदाच वदारे पन होई शके एक जीवन नी बनावट विशे अन्वेशन करी रहा था तेव कोई शिक्षा के फिलोसोफी नोता आपी रहा है आ प्रक्रिया मा एमने लाग्यू के शांती नो भंग थे रहोँ छे एमने पार्वती ने खसेड्या फक्त एक सो बार रितोच छे कारण के तमे के एक शिक्षवी रहा हो औने कोई आवी ने के एक टिपनी करे औने ये पणंगत कोई विचित्र टिपनी तेवो बोल्या बस एक सो बार रितोच पार्वती कईओ हुँँ बिज्या शोधिश शिवे कईओ तमे जेने शोधिश अकोच पार्वती तियां थी जता रहा है तेवो पहले थी ज आत्मग्नानी हता आने आत्मग्नान मेडवानी विशेश रितो शोध्वा लाग्या युँ कहवाई छे के घणा वर्षोनी साधना पची तेवो पाच्छा फर्या शिव त्यारे पन सब्तर रिशियो साथे वाद करी रहा है ता एक पत्नी होवाना नाते ए आवी नेमनी बाजुमा बेसी शके छे पन तेवो आग्या अने एक पगथियो नीचे बेठा ये रिशियोने जणावा नोता मागता पन शिवने जणावा मागता हाता के तेवो हारी गया छे ए आवी ने एक पगथियो नीचे बेसी गया ए जणावा माटे के जे पड़कार एमने फेंक्यो एमा तेवो हारी गया छे तो ये नोता इच्था के बिजाये जाने पन शीव जाने उवे इच्था आता तो एक सोने बार विभिन्न रितो छे शीव जे वादकरी राया चे ए जीवननी बनावट विशे चे कोई फिलोसोफी नती, कोई शिक्षा नती एनू कोई सामाजिक महत्वा पण नती फक्त विज्नान छे सामाजिक महत्वा आपने जोडी देता होई ये चे थोडु सहलू करवा माटे बाकी ये खूब विज्नानिक थे जाय आ विज्नान माथी अलग-अलग गुरुओ टेक्नोलोजी बनावे चे तेमने कोई टेक्नोलोजी नहोती आपी फक्त विज्नान आपीव तू जे टेक्नोलोजी आज़े तमें माणो छो स्मार्टफोन के कम्पुटर के बिजा कोई गैजेट ना स्वरूप मा एनी पाचड एक विज्नान छे आने एना थी तमने कोई मतलब नथी तमें फक्त टेक्नोलोजी वापरी रहा चो पन कोई ये जो एनी पाचण दो विगना ना मेडवी हो तो तमारी पासे पन आ टेक्नोलोजी ना होत जे आल्गोरिधम नो उप्योग थाए चे एक सामान्य सौफ्ट्वेर बनावा मां एक खरेकर खूब जटिल चे क्यारेक तमने तमारो इमेल के एक विचित्र भाषामा देखाये चे तमें जो यूँछे तमने ख्याल पन नहीं आवे शुआ में टाइप करियूछे तमारी माटे एनो कोई मतलब न थी पन कोई बिजा माटे महत्वनी वात होई शके अने टलेज एक आम करे चे हवे अहिया आपणे फक्त ध्वनी तरंगों उप्योग करी रहा चे हूँ जयारे बोलू छुँ आएम्प्लिफार्स फक्त अवाजने वधारे चे जे के हूँ बोलू छुँ अने ध्वनी तरंग रूपे तमारा सुधी पहुचे चे तो ये जयारे अहिथी यात्रा करे चे तमे सेलफोन पर वाद करो त्यारे अहिया थी बैंगलोर सुधी यात्रा करे चे त्यारे ध्वनी तरंग नहीं पण कईक अलग अज बनीने जाए चे जो तमे ये सांबली शको के अने अनुभवी शको तो ये तद्धा नलग जाशे पण कोई एक उपकरण अने फरिती ध्वनी मां बदली नाके चे जेने तमे समझी शको चो तो जे शिवे कहुँ ए शुद्ध विग्णान चे ये मने टेक्नोलोजी नी वाद नती करी एक आमे अमने सब्तरिशी पर छोड़ी दिदू के एवी कोई टेक्नोलोजी बनावे के जेने सामे बेसेला लोको समझी शके आपनी जरूरियातना अधारे आपने गैजेट्स बनाविये चे पण मुणभूत विग्णान एकाज होई चे एमा कोई बदलाव नती तो हूँ कायम शिव विशेवाद करता होचू कारण के विग्णान महत्व पुरुना चे टेक्नोलोजी नहीं ये विग्णान चे जे महत्व पुरुना चे टेक्नोलोजी बनावी शकाए कारण के एक मुणभूत विग्णान चे तो एनू उप्योग करी ने आपने केक बनाविये छे गैजेट्स जे आजे महत्वना चे कदाच काले एनू महत्वा घटी जाए पहले थी जनी शरुआ थे चुकी छे घणा बदा गैजेट्स जे आपने विचारता आता के खूब महत्वना चे तेनू हवे कोई महत्वना ती कारण के नवा गैजेट्स आवी गाया पन मुणभूत विगना नेकत चे तो केवा प्रकारना गैजेट्स आपने बनाविये इफ़क्त आदार राखे चे कि आपनी सामे कौन चे आने शू जरुरिया चे तो आ संदर्ब मा एक खूब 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 मोटो फर्क छे जेने तमे आदियोगी कहो चो अने जे कई बीजा नाम तमे उच्चार्या ए बधा टेक्निकल लोको चे तेवो एक पासू समझिऊ अने ए समय एमनी सामे बेठेला लोको माटे एक टेक्नोलोजी बनावी दिदी ए लोकोने मदद रूप थेई अने एक शाने एजवाद जरुरी हती पण आपने आदियोगीने एक मुडभूत विग्नान तरीके जोईये चे ए खूब महत्वनू चे आ प्रकार्ना समय आजे जारे मानवता गणा कारोण सर इविस्तिती मा पहुँची गई चे तो ए जरुरी चे केनू मुडभूत विग्नान खूब मजबूत बने